हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये quantitative aptitude by Arun Sharma solution series आठवीं चल रही है, ठीक है। ये आठवीं सीरीज़ है और इस सीरीज़ में आपको Profit and Loss का सॉल्यूशन देखने को मिलने वाली है। पार्ट एट है और इस पार्ट में आपको क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फाइव तक के सॉल्यूशन देखने को मिलेंगे और आपका इस वीडियो से लेवल टू शुरू हो चुका है। तो लेवल टू के ही क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो सवाल होंगे वो कौन से बुक के होंगे, आपका जो how to prepare for quantitative aptitude book है जो कि कैट के लिए है, इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। और ये बुक जो है Arun Sharma के द्वारा लिखी गई बुक है, काफ़ी अच्छी बुक है। अगर आप ssc cgl का प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर CHSL का एग्जामिनेशन है या फिर CPO के एग्जामिनेशन का, या फिर हो गया आपका IBPS bank PO clerk हो गया, या फिर आपका SBI bank PO clerk हो गया, कोई भी एग्जामिनेशन हो गया, तो उसके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। और साथ ही साथ ये बुक भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। जो कैट का प्रिपरेशन कर रहे उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है, ठीक है। तो आपके कोई भी अगर ऐसे भाई बंधु दोस्त होंगे तो उनके साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। और आ, लेवल वन तो आपका सातवां पार्ट तक कंप्लीट हो गया है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आप वहाँ से डायरेक्ट पिक करके देख सकते हो जो भी आपको देखना, और भी चैप्टर्स के वहाँ पे आपको वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको इस बुक का ये इस वीडियो का अगर पीडीएफ फॉर्मेट चाहिए तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ जो मेरा व्हाट्सएप का जो ग्रुप है या जो मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है वहाँ पे भी मैं डाल देता हूँ, वहाँ से भी आप देख सकते हो, ठीक है। और व्हाट्सएप का और जो टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से मेरे साथ चाहो तो जुड़ सकते हो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके सवाल लेते हैं और उनका सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है। चलिए तो दोस्तों पहला सवाल आपके स्क्रीन पर है और सबसे पहले सवाल समझ लेते हैं, फिर उसके बाद उसका सॉल्यूशन करते हैं। देखिए सवाल में क्या बोला जा रहा है कि Mithilesh makes 750 articles at the cost of 60 paise per article. If he fixes the uh, selling prices that if only uh, 600 articles are sold, he would have made a profit of 40% on the outlay. However, 120 articles got spoiled and he was able to sell 630 articles at this price. Find his actual profit percent as the percentage of total outlay assuming that the unsold articles are useless. देखिए यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि मिथिलेश 750 आर्टिकल्स को 60 पैसे के पर आर्टिकल से ठीक है, बनाता है, मेक करता है, बनाता है, ठीक है। 750 आर्टिकल उसने बनाए, 750 आर्टिकल्स बनाए और एक आर्टिकल का जो कॉस्ट कितना है उसको 60 पैसे के करीब आया, ठीक है। तो उसको कॉस्ट प्राइस कितना पड़ गया, 60 पैसे का एक आर्टिकल पड़ गया, ठीक है। अब उसने फिक्स किया सेलिंग प्राइस और कुछ इस तरीके से फिक्स किया, अगर वो 600 आर्टिकल बेचता है उसी सेलिंग प्राइस पे तो उसको कितने का प्रॉफिट होता है, 40% का प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि 120 आर्टिकल्स उसके क्या हो गए, स्पॉइल्ड हो गए, खराब हो गए, जिसकी वजह से उसने सिर्फ 630 आर्टिकल्स को ही बेच पाया एट दिस प्राइस, उसी प्राइस पे उसने बेच दिया। तो उसको एक्चुअल प्रॉफिट परसेंटेज क्या हुआ टोटल आउटले में, कितना उसको टोटल जो परसेंटेज ऑफ और टोटल आउटले एज्यूमिंग, मतलब हमें find the actual profit percent निकालना है, ठीक है। तो चलिए निकाल लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर ये चीज़ जान जाओ कि सेलिंग प्राइस इतने में बेच रहा है 600 आर्टिकल कि उसको 40% का क्या हो जा रहा है वहाँ पे प्रॉफिट हो जा रहा है, ठीक है। तो देखिए एक तो सबसे पहले यहाँ पे उसका कॉस्ट प्राइस निकाल लो, टोटल कॉस्ट प्राइस कितना होगा। तो अगर मैं टोटल कॉस्ट प्राइस अगर निकालने जाऊँ तो टोटल कॉस्ट प्राइस कितना हो जाएगा, 750 आर्टिकल है और एक आर्टिकल को बनाने में कितना खर्च बैठ रहा है आपको, 60 पैसे बैठ रहा है। तो टोटल मेरा कितना खर्च आ जा रहा है, 750 इंटू साठ आ रहा है, ठीक है। अब देखिए अब क्या बोल रहा है यहाँ पे, अब ये चीज़ बोल रहा है कि 630 आर्टिकल को उसने बेचा, सॉरी यहाँ पे 600 आर्टिकल्स को उसने बेचा, ठीक है, कुछ ऐसे सेलिंग प्राइस पे बेचा कि उसको 40% का क्या हो गया यहाँ पे प्रॉफिट हो गया, फायदा हो गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कितना 600 आर्टिकल्स को उसने कितने में बेचा नहीं पता मुझे, तो सेलिंग प्राइस हमने एक ले लिया और 750 इंटू सिक्सटी कर लेंगे और बटे में कितना लिखोगे, कॉस्ट प्राइस ही लिखोगे, 750 इंटू क्या करोगे 60, और उसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 40% का प्रॉफिट हो जा रहा है। इज इक्वल टू कितना लिखेंगे, 40% का क्या हो गया उसको प्रॉफिट हो जा रहा है। यही चीज़ बोल रहा है ना, 40% का उसको प्रॉफिट हो रहा है। क्लियर है बात यहाँ तक। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका कितना, ये चला गया एक जीरो यहाँ से टू हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप इसको अगर सॉल्व करोगे तो ये आपका यहाँ पर इसको पूरा जब आप सॉल्व करोगे तो सेलिंग प्राइस जो होगा, सेलिंग प्राइस हो जाएगा आपका इसका एक सौ पाँच रुपये। कितना आ जाएगा सेलिंग प्राइस, एक सौ पाँच रुपये, ठीक है, एक सौ पाँच पैसे होगा, सॉरी ये पैसे होगा, ठीक है। कितना हो जाएगा सेलिंग प्राइस उसका, एक सौ पाँच पैसे हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। तो इतना हो गया इसका सेलिंग प्राइस, ठीक है, जिससे उसको 40% का क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक। अब देखिए इसके बाद क्या बोला जा रहा है कि 630 आर्टिकल्स वो बेच पाता है, क्यों? क्योंकि उसको 120 आर्टिकल्स क्या हो जाते हैं, स्पॉइल कर जाते हैं, खराब हो जाते हैं, ठीक है। तो उसका एक्चुअली में कितना प्रॉफिट हुआ ये चीज़ हमें यहाँ पे बताना है। तो देखो वो कितना बेचा, 630 बेचा, और कौन से सेलिंग प्राइस पे बेचा, तो ये जो हमारे 105 पैसे में बेच रहा था उस पर बेचा उसने, यहाँ पर कितना, 105, ठीक है, अब माइनस कर लोगे ये कितना, सात सौ पचास इंटू साठ, और बटे में क्या लिखेंगे, सात सौ पचास इंटू साठ। ठीक है, और यहाँ पर हमें क्या निकालना है, इसका प्रॉफिट निकालना है कि उसको प्रॉफिट कितना हुआ। ठीक है, तो चलिए प्रॉफिट निकाल लेते हैं इसका। तो ये आ जाएगा आपका कितना, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा, आपको दे देगा कितना हो जाना चाहिए, सिक्स सिक्स वन फाइव जीरो, इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो, और सात सौ पचास इंटू सिक्सटी करोगे तो ये आ जाएगा आपका यहाँ से कितना, पैंतालीस हज़ार, और बटे में क्या कर लेंगे आपको पैंतालीस हज़ार। ठीक है, आपको क्या निकालना है, परसेंट प्रॉफिट निकालना है। ठीक है, तो इंटू क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या लिख लिया हमने, हंड्रेड लिख लिया। ठीक है, क्लियर है बात यहाँ तक। अब दोनों को जब हम माइनस करेंगे तो माइनस करने के बाद आ जाएगा यहाँ पे to double one five zero, अब बटे में कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस हज़ार हो जाएगा, और इंटू क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, जब डिवाइड मारेंगे तो डिवाइड मारने पे आ जाएगा आपका कितना, फोर्टी सेवन परसेंट। तो उसको एक्चुअली जो प्रॉफिट हुआ, एक्चुअल प्रॉफिट कितना हुआ उसको फोर्टी सेवन परसेंट हुआ। C is the correct answer. Clear हो गया होगा ये सवाल। ठीक है, बढ़ते अपना अगला सवाल देख लेते हैं। चलिए देखिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल क्या है, a manufacturer estimates that on inspection twelve percent of the articles he produces will be rejected. He accepts an order to supply twenty two thousand articles at rupees seven point five zero each. He estimates the profit on his outlay including the manufacturing of rejected articles to be twenty percent. Find the cost of manufacturing each articles. ठीक है, ईच आर्टिकल्स देखिए समझ लीजिए, एक मैन्युफैक्चरर एस्टिमेट क्या करता है ना कि जितना वो आर्टिकल प्रोड्यूस करता है उसमें से बारह प्रतिशत क्या हो जाते हैं आपको रिजेक्ट हो जाते हैं, बारह प्रतिशत क्या हो जाता है आर्टिकल बर्बाद हो जाते हैं। अब क्या किया उसने, एक्सेप्ट किया कि मैं बाईस हज़ार आर्टिकल्स आपको दूँगा और एक का कॉस्ट कितना होगा, साढ़े सात रुपये होगा। ठीक है, he estimates the profit on his outlay including the manufacturing of the rejected articles. उसको इंक्लूड करके देखता है तो उसको कितने का प्रॉफिट होता है वहाँ पे, बीस परसेंट का क्या होता है उसको प्रॉफिट होता है। तो उसको मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट निकालना उस आर्टिकल का, समझ गए, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट निकालना हमको। तो देखिए यहाँ पर सेलिंग प्राइस उसको कितना हो जाएगा, तो देखिए सेलिंग प्राइस उसको हो जाएगा, एक्चुअली में उसने आ, कितना सारा हमको बेचना है, बाईस हज़ार आर्टिकल्स बेचने, तो यहाँ पे कितना ले लेंगे, बाईस हज़ार आर्टिकल्स ले लेंगे। ठीक है, और एक आर्टिकल का कितना कॉस्ट है उसको, सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि ट्वेंटी परसेंट, यहाँ पर क्या बोला, बारह परसेंट, सॉरी बारह परसेंट आर्टिकल क्या हो जाते हैं, खराब हो जाते हैं। मतलब कितने परसेंट आर्टिकल चलते होंगे, एटी एट परसेंट चलते होंगे।
एटी एटी परसेंट चलेंगे ना, बाकी तो ख़राब हो गया। तो टोटल जो सेलिंग प्राइस हो गया मेरा कितना हो जाएगा, ये दो जीरो, ये दो जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो गया। मेरा टोटल जो सेलिंग प्राइस हो जाएगा ये हो जाएगा आपका दो सौ बीस into seven point five into eighty eight हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया मेरा टोटल सेलिंग प्राइस हो गया, ठीक है। अब हमको जो निकालना, हमें क्या निकालना, हमें निकालना है कि कॉस्ट प्राइस कितना है आर्टिकल का, ठीक है, कि उसको ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है बेचने के बाद भी, इतने पे सेल करने के बाद भी, ठीक है, एटी एट परसेंट आर्टिकल को सेल करने के बाद भी, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस चलिए हम लोग निकालते हैं। उससे पहले एक चीज़ और समझ लो, उसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, मतलब प्रॉफिट परसेंट कितना हो रहा है इसको यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का हो रहा है। ट्वेंटी परसेंट को लिखोगे तो कितना हो जाएगा, वन बाई फाइव अगर फ्रैक्शन में लिखते हैं तो ये क्या हो जाएगा आपका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, और प्रॉफिट उसको कितने का हो रहा है, वन रुपीज़ का हो रहा है। तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाना चाहिए, सेलिंग प्राइस होता है ना C P plus profit, that is five plus one होगा, that is कितना हो जाएगा आपको सिक्स। मतलब ये जो वैल्यू दे रखी गई वो किसकी वैल्यू दे रखी गई, सिक्स की वैल्यू दे रखी गई। तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, सिक्स जो है अभी कितने के बराबर है आपको, दो सौ बीस इंटू कितना करेंगे सेवन पॉइंट फाइव और इंटू में क्या हो जाएगा आपका अट्ठासी, ठीक है। और हमें किसकी वैल्यू निकालनी, पाँच की वैल्यू निकालनी, कॉस्ट प्राइस निकाल तो पाँच कितने के बराबर हो जाएगा, पाँच हो जाएगा आपका दो सौ बीस इंटू सेवन पॉइंट फाइव इंटू अट्ठासी बटे में सिक्स और इंटू क्या कर लेंगे हम लोग, पाँच कर लेंगे, ठीक है। अब एक चीज़ और है यहाँ पे, हमें कितना निकालना है, बाईस हज़ार आठ ईच आर्टिकल का निकालना है ना, cost, cost of each article. तो जो भी हमारा जो कॉस्ट प्राइस आ रहा है वो कितना आ रहा है यहाँ पे, दो सौ बीस into seven point five into eighty eight into five और बटे में कितना लिख लेंगे सिक्स, और टोटल आर्टिकल जो हमने बनाए थे कितने बनाए थे, बाईस हज़ार बनाए थे, तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे बाईस हज़ार, ठीक है। हमने क्या लिख लिया, बाईस हज़ार लिख लिया। तो ये यहाँ से पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, और दो जीरो मेरे यहाँ पे बच जाएगा। इसको जब आप पूरा सॉल्व करोगे तो पूरा सॉल्व करोगे तो ये सॉल्व करने के बाद आ जाएगा आपको कितना, सब कट जाएगा, फाइव पॉइंट फाइव रुपीज़ आ जाएगा, ठीक है। तो ईच आर्टिकल का कॉस्ट कितना हो गया, ईच आर्टिकल का कॉस्ट हो गया आपको फाइव पॉइंट फाइव रुपीज़। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए होगे इस सवाल को भी। बढ़ा जाए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। हाँ तो दोस्तों नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर है। नेक्स्ट सवाल क्या है, the cost of, uh, setting up the type of a magazine is one thousand rupees, the cost of running the printing machine machine is one twenty rupees per hundred copies, the cost of paper, ink and so on is sixty paise per copy, the magazines are sold at two point seven five each, nine hundred copies are printed but only seven eighty four copies are sold. What is the sum to be obtained from advertisements to give a profit of ten percent on the cost? ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है कि किसी typing setting up a type of a magazine, किसी मैगजीन का टाइप को सेट करने के लिए कितना कॉस्ट आता है उसको, एक हज़ार रुपये आता है, ठीक है। पहले तो ये आता है। फिर जो हम मशीन चला रहे हैं, प्रिंटिंग मशीन चला रहे हो, वो रुपीज़ एक सौ बीस आता है। सौ कॉपी का हमें कितना खर्च आता है वहाँ पे, एक सौ बीस रुपये आता है, ठीक है। द कॉस्ट ऑफ पेपर और इंक, इंक और पेपर का कॉस्ट कितना, और भी जो भी हो गए मिसलेनियस, उसका कितना आता है, साठ पैसे पर कॉपी आता है। अब उस मैगजीन को हम लोग कितने में बेचते हैं, दो रुपये पचहत्तर पैसे में ईच बेचते हैं, ठीक है। और 900 कॉपीज आर प्रिंटेड, हमने कितना बनाया, 900 कॉपीज को बनाया, जिसमें से सात सौ चौरासी ही बिका, बाकी नहीं बिका, ठीक है। तो what is the sum to be obtained from advertisement to give a profit of ten percent. तो हम एडवर्टीजमेंट से कितना कमाएंगे, मैगजीन में आपने देखा होगा एडवर्टीजमेंट्स भी रहते हैं, तो हमें कितना कमाना होगा एडवर्टीजमेंट से, पैसे कितने अर्न करने होंगे कि हमें कितने का प्रॉफिट आ जाए कॉस्ट प्राइस में, दस परसेंट का प्रॉफिट आ जाए, ठीक है। तो यही चीज़ बोला जा रहा है। तो देखो सबसे पहले इसमें करना क्या होगा, सबसे पहले हमें कॉस्ट प्राइस निकालना होगा। तो कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए क्या करोगे, यहाँ पे सीपी चलो सबसे पहले निकालते हैं, जैसे जैसे बोलते जा रहे हो वैसे वैसे देखते जाओ। कितना, एक हज़ार है जो सेटिंग करते हैं हम लोग मैगजीन बनाने में, उसमें कितना खर्च आता है, मुझे एक हज़ार का खर्च आता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे में क्या बोल रहे हैं, the cost of running the printing machine is एक सौ बीस रुपये पर सौ कॉपी। तो देखो एक सौ कॉपी के लिए कितना लग रहा है, सौ कॉपी के लिए एक सौ बीस लग रहा है, ठीक है। और लेकिन छपा कितना है यहाँ पे, नौ सौ कॉपी छपा है, तो नौ सौ कॉपी के लिए कितना हो जाना चाहिए, नौ सौ कॉपी के लिए हो जाएगा आपको एक सौ बीस बटे में हंड्रेड इंटू नौ सौ, यही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लोगे, यहाँ पर कितना लिखोगे, एक सौ बीस बटे में हंड्रेड इंटू नाइन हंड्रेड, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद क्या बोल रहा था, cost of paper ink and so on is sixty पैसे पर कॉपी। देखिए एक कॉपी का कितना लग रहा है, साठ पैसे लग रहा है। साठ पैसे को अगर रुपये में कन्वर्ट करने तो कितने से डिवाइड करना पड़ेगा, हंड्रेड से। हमने कितना बनवाया यहाँ पे, नौ सौ कॉपी बनवाए। कितने बनवाए मैंने, नौ सौ कॉपीज बनवाए, तो नाइन हंड्रेड से क्या कर दिया, उसको गुना कर दिया। तो इसको चलिए अब सॉल्व करते हैं। ये दो जीरो दो जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ से भी नौ दो जीरो दो जीरो कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पे बच जाएगा आपका हज़ार, और ये हो जाएगा आपका जीरो अठारह, और ये कितना दस अस्सी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो ये कितना हो जाएगा आपको पाँच सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। और ये टोटल जब आप सबको जोड़ोगे तो टोटल सबको जोड़ने के बाद आपका आ जाएगा टू सिक्स टू जीरो, दो हज़ार छः सौ बीस। कितना आएगा, दो हज़ार छः सौ बीस आएगा। अब देखिए, अब ये तो हमारा आ गया, यहाँ पे क्या कॉस्ट प्राइस आ गया। अब हमें सेलिंग प्राइस भी तो निकालना है, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस मेरा कितना आ रहा है, सेलिंग प्राइस मेरा आ जाएगा टू पॉइंट सेवन फाइव रुपीज़ में बेच रहे ईच, ठीक है। कितना है हमारा सेलिंग प्राइस, टू पॉइंट सेवन फाइव है, और हमने बेचा कितना, सात सौ चौरासी बेचा है, तो ये यहाँ पे लिख लेंगे सेवन एट फोर, ठीक है। और इन दोनों को जब हम गुना करेंगे तो गुना करने के बाद ये आ जाता है आपका टू वन फाइव सिक्स।
अब हमें क्या बोला जा रहा है, सेलिंग प्राइस हमारा निकल गया, ये हमारा कॉस्ट प्राइस हो गया, ठीक है। तो अब क्या पूछा, what is the sum to be obtained from advertisement to give a profit of ten percent. हमें क्या लेना है, टेन परसेंट का प्रॉफिट लेना है और एडवर्टीजमेंट में हमसे हमें कितना निकालेंगे कि हमें आ, कितने का प्रॉफिट हो जाए, दस परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। तो टोटल सेलिंग प्राइस मेरा कहाँ से आ जाना चाहिए, टू वन फाइव सिक्स और प्लस जो हम लोग प्रिंटिंग में दिए, सपोज करके चलते पी पैसा हमने प्रिंटिंग से लिया, अब इसको माइनस करेंगे कितने से, टू सिक्स टू जीरो से, यही है ना कॉस्ट प्राइस, और बटे में क्या कर लेंगे टू सिक्स टू जीरो, और हमको यहाँ से कितने का प्रॉफिट आ जाना चाहिए, दस परसेंट का क्या आएगा यहाँ पे प्रॉफिट आएगा। बस इससे क्या कर दिया हमने, इक्वेट कर दिया, ये एक जीरो गया, एक जीरो, एक जीरो यहाँ से चला गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, पी माइनस टू सिक्स टू जीरो में से माइनस कितना हो जाएगा आपको, माइनस हो जाएगा आपको two one four five, two one five six minus करेंगे तो ये माइनस करने पे आएगा फोर सिक्सटी फोर और इज इक्वल टू हो जाएगा टू सिक्स टू। तो P कितना हो जाना चाहिए, टू सिक्स टू और प्लस में क्या करेंगे फोर सिक्सटी फोर, और सबको जोड़ने के बाद जोड़ने के बाद आ जाएगा आपका इस कितना सात सौ छब्बीस। तो हमें जो है प्रिंटिंग जो एडवर्टीजमेंट होगा मेरा वहाँ पे, उस मैगजीन में जो एडवर्टीजमेंट होगा उसमें मुझे कितना निकालना पड़ेगा पैसा, सात सौ छब्बीस रुपये वहाँ से जब हम अर्न करेंगे तब जाकर मुझे कितने का प्रॉफिट होगा, दस परसेंट का क्या हो जाएगा वहाँ से प्रॉफिट हो जाएगा। क्लियर है बात, समझ गए इस सवाल को भी, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं, नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर है। नेक्स्ट सवाल क्या है, a tradesman fixed his selling price of goods at at thirty percent above the cost price. He sells half the stock at this price, one quarter of the of his stock at a discount of fifteen percent on the original selling price and rest at a discount of thirty percent on the original selling price. Find the gain percent altogether. देखिए यहाँ पर क्या बोला है कि कोई व्यापारी है, उसने सेलिंग प्राइस क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। कितना पे फिक्स कर दिया, तीस परसेंट ऊपर से सेलिंग प्राइस, कॉस्ट प्राइस जो था उससे तीस परसेंट ऊपर बढ़ा के उसने क्या कर दिया, सेलिंग प्राइस अपना फिक्स कर दिया। अब क्या किया उसने, जितने उसके पास स्टॉक्स थे उसको उसी प्राइस पे बेचा जितने पे उसने फिक्स किया था। उसके बाद जो half half of the stock, ठीक है, आधा, और उसके बाद क्या किया, one quarter of his stock, उसके बाद एक चौथाई जो स्टॉक था उसको फिफ्टीन परसेंट के डिस्काउंट पे बेच दिया, जो कि ओरिजिनल सेलिंग प्राइस था उसी पे, उससे पंद्रह परसेंट का उसने क्या कर दिया, डिस्काउंट दे दिया। और रेस्ट जो बच गए उसको तीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया उसी सेलिंग प्राइस पे। तो गेन परसेंट टुगेदर बताना है यहाँ पे, क्या बताना है हमें, गेन परसेंट टुगेदर यहाँ पे हमें बताना है। चलिए देख लेते हैं, इसको भी करते हैं। तो देखो यहाँ पे कुछ दे नहीं रखा गया, तो एक काम कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे मैंने क्या बोला, कॉस्ट प्राइस जो है ना वो कितना हम ले लेते हैं, सौ ले लेते हैं, ठीक है। अब उसने क्या किया कि सेलिंग प्राइस क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। कितने फिक्स कर दिया उसने, थर्टी परसेंट इसका बढ़ा के फिक्स कर दिया, ठीक है। सौ इसलिए लिए थे कि थर्टी परसेंट आसानी से निकल जाए। थर्टी परसेंट इंक्रीज करके उसने कितना लिख दिया यहाँ पे, एक सौ तीस।
क्लियर है बात यहाँ तक? ठीक है, अब देखिए जो 130 यहाँ पे इसने ले लिया, सेलिंग प्राइस ले लिया और ये 100 है। ठीक है, अब आ जाते हैं पहला में क्या किया उसने, पहला केस में देख लेते हैं। पहले केस में क्या किया, he sells half the stock at this, at this price, जिस प्राइस पे उसने सेट किया है उस पर हाफ बेच दिया, तो हाफ जो स्टॉक था उसका, उसको जो था उसी कॉस्ट पे बेच दिया, तो 130 पे बेच दिया, तो यहाँ से निकल के कितना आ जाएगा आपका पैंसठ रुपये। ठीक है, और जो दूसरा जो था, दूसरा वाला केस में क्या, वन क्वार्टर, वन क्वार्टर को क्या किया उसने, वन क्वार्टर को जो उसने ओरिजिनल सेलिंग प्राइस जो सेट किया था उसे 15% का डिस्काउंट दे दिया, मतलब 130 था सेलिंग प्राइस, उसे 15% का डिस्काउंट दिया, तो मतलब कितना 85% बेचा। ठीक है, तो 85 बटे में 100 कर लेंगे। इसको सॉल्व कीजिएगा तो सॉल्व करने के बाद आ जाएगा ये एक सौ दस दशमलव आठ पाँच। ठीक है, अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तीसरा वाला देख लेते हैं। तीसरे वाले में क्या बोल रहा है कि रिमेनिंग, तो रिमेनिंग कितना हो जाएगा, हाफ इधर स्टॉक दे दिया, वन फोर्थ इधर दे दिया। अब उसके बाद वन माइनस रिमेनिंग कैसे निकाले, वन माइनस वन बटे में टू और प्लस के क्या करेंगे वन बटे में फोर। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, ये आपको आ जाएगा वन बाई फोर, तो मतलब रिमेनिंग कितना बच गया, वन बाई फोर बच गया। तो ये वन बाई फोर को, वन बाई फोर को क्या बोल रहा है कि जो रिमेनिंग बच गया उस पर कितना का डिस्काउंट दिया, तीस परसेंट का। मतलब जो था आपका कितना था, एक सौ तीस है इसका रेट, उस पर कितना का डिस्काउंट दे दिया, तीस परसेंट का, तो कितना बचा, सत्तर परसेंट इसका मतलब बेचा उसको। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, twenty seven point six two five. ठीक है, ये आ गया सारा आपका क्या सेलिंग प्राइस है। तो इसको सबको जोड़ दो तो ये आ जाएगा आपका सेलिंग प्राइस। तो सबको जब हम जोड़ेंगे तो ये जोड़ने के बाद आता है आपको एक सौ पंद्रह दशमलव तीन सात पाँच। ठीक है, अब हमको प्रॉफिट परसेंटेज निकालना, तो प्रॉफिट परसेंट निकालना, तो percent profit is equal to हो जाएगा एक सौ पंद्रह दशमलव तीन सात पाँच माइनस, माइनस में आपका कितना कॉस्ट प्राइस का सौ है और बटे में क्या करोगे सौ करोगे और इंटू भी क्या कर दोगे हंड्रेड कर दोगे, सौ सौ कैंसिल आउट हो गया, कितना बच गया आपको fifteen point three seven five percent. तो इस परसेंट पे क्या करना होगा हमको, प्रॉफिट होगा। ठीक है, इतना गेन होगा। तो सी ऑप्शन हो जाना चाहिए यहाँ पे, सॉरी सी नहीं बी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ से, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक, समझ गए होगे इस सवाल को भी। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है और अगला सवाल क्या है, a tradesman marks an article at rupees two hundred five more than the cost price. He allows a discount of, uh, 10% on the marked price. Find the profit percent if the cost price is rupees X. ठीक है, देखिए एक व्यापारी क्या किया, मार्क प्राइस एक आर्टिकल पे उसने मार्क प्राइस कितना कर दिया, दो सौ पाँच रुपये बढ़ा के कर दिया कॉस्ट प्राइस से। ठीक है, अब उस पर उसने दस परसेंट का क्या दे दिया, जो मार्क प्राइस उसने रखा उस पर दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। तो हमें यहाँ पे बताना है कि प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, जबकि कॉस्ट प्राइस कितना है उसका एक्स है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं, इसको भी कर लेते हैं सॉल्व। देखिए यहाँ पे करना क्या है, देखिए कॉस्ट प्राइस तो यहाँ पे आपको बोल ही रहा है एक्स है, कितना है कॉस्ट प्राइस यहाँ पे एक्स है। ठीक है, अब एक्स से उसने क्या कर दिया, कॉस्ट प्राइस को बढ़ा दिया, कॉस्ट प्राइस जो है उस पर कितना रुपया बढ़ा दिया उसने, दो सौ पाँच रुपये बढ़ा दिया, मतलब कितना हो जाएगा एक्स प्लस टू हंड्रेड फाइव हो जाएगा। अब इस पे क्या कर दिया उसने, दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, इसी पे उसने क्या कर दिया, दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। तो दस परसेंट का डिस्काउंट दिया तो कितने बेचेगा, zero point nine x plus दो सौ पाँच, यही होना चाहिए, मतलब नाइन्टी परसेंट, जीरो पॉइंट नाइन का मतलब क्या हो गया, नाइन्टी परसेंट हो गया। ठीक है, अब क्या बोल रहा है कि परसेंटेज प्रॉफिट बताना उसी कॉस्ट प्राइस पे जितना उसका एक्स था। तो percent profit is equal to क्या लिखोगे, zero point nine x plus दो सौ पाँच और माइनस में क्या कर लोगे एक्स, और बटे में कितना हो जाएगा एक्स हो जाएगा, और इंटू में क्या करेंगे हंड्रेड हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक? ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, नौ बटे में कितना लिखेंगे दस, और ये हो जाएगा एक्स प्लस दो सौ पाँच, और ये माइनस में क्या हो जाएगा एक्स, और बटे में एक्स तो है ही, और इंटू क्या करेंगे हंड्रेड कर लेंगे। ठीक है, तो इसको अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये नाइन एक्स हो जाएगा, प्लस ये दो सौ पाँच से क्या कर लेंगे इसको गुना कर लेंगे दो सौ पाँच, और ये टेन इस साइड आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा आपको टेन एक्स हो जाएगा। अब बटे में भी कितना हो जाएगा टेन एक्स इंटू क्या कर लेंगे हंड्रेड। ठीक है, एक जीरो एक जीरो यहाँ से चला गया, और यहाँ पे नाइन एक्स और nine into two hundred five अगर मल्टीप्लाई करते तो ये आ जाएगा आपका कितना वन एट फोर फाइव। ठीक है, और ये हो जाएगा ten x minus nine x that is x, और बटे में भी कितना एक्स है, ये एक्स है, और इंटू क्या कर लेंगे हम यहाँ पे टेन। अगर मल्टीप्लाई करते तो one eight four four five zero minus ten x और बटे में कितना हो जाएगा आपका एक्स। ये क्या हो जाएगा आपका परसेंट प्रॉफिट। परसेंट प्रॉफिट कितने बराबर हो जाएगा one eight four five zero minus ten x बटे में एक्स। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाना चाहिए हमारा, तो हमारा बी ऑप्शन जो होगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात यहाँ तक? ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पे समाप्त होती है, और मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो में जितने भी आपको सवाल मैंने बताया ना सारे ही आपको समझ में आ गए होंगे। ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताने की पूरी कोशिश की है, और अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक दो बार रिपीट करके देखोगे तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि इसका पीडीएफ फॉर्मेट आपको उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चाहो तो डाउनलोड करके अपने फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख सकते हो। ठीक है, तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching my video and best of luck for your future.